नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, एक वर्ड हमेशा आपको परेशान करता है, ये जो डी है, इस डी को कहीं पे देखते होंगे कि किसी वर्ड में ज पढ़ा जाता है, किसी वर्ड में डी को ड ही पढ़ा जाता है, तो ऐसा क्यों होता है? दोस्तों, आज की इस क्लास में पहला नियम आपको मैं यही सिखाने वाला हूं। इसके बाद मैं आपको ऐसे बहुत सारे वर्ड को सिखाने वाला हूं, जब आप कहीं पर भी किसी भी बड़े-बड़े रेस्टोरेंट में या कहीं बड़े मॉल में आप जाते हैं, वहाँ पे कुछ ऐसे सामान का नाम आपको दिख जाता है जिसका मतलब आपको पता ही नहीं रहता है। जैसे मान लीजिए किसी बड़े रेस्टोरेंट में जाते हैं, वहाँ पे जो आपको चार्ट पेपर मिलता है जिसमें नाम लिखा रहता है किस सामान का कितना कीमत है, यदि डायरेक्ट english में ही लिखा रहता है, देखिए ऐसे कोई वर्ड यदि आपको मिल जाता है R I double S O L E, ठीक है, और इसके बगल में देखते होंगे लिखा रहता है फिफ्टी रुपीज़ या फाइव रुपीज़, इस तरीका से, तो आपको ये नहीं पता लगता है कि ये इसका मतलब क्या होगा। दोस्तों, रिसोल मिस होता है समोसा। क्या होता है? समोसा। ऐसे बहुत सारे कठिन कठिन वर्ड को इस क्लास में मैं सिखाने वाला हूँ, यहाँ पे प्रूफ के साथ देख सकते हैं दोस्तों। पहले मैं कुछ नियम बताऊंगा, इंपॉर्टेंट नियम, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं वाटर बॉल, जो हम लोग पानी पूरी खाते हैं उसको english में हम लोग क्या बोलते हैं, कंडेंस्ड मिल्क। जो दोस्तों हम लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हम लोग खोआ खाते हैं उसको क्या बोला, बोला जाता है, इसका अर्थ क्या होता है, इसका यूज कैसे होता है, सैंडविच है, श्रिम्प है, नूडल्स है, इन सभी वर्ड को बारी बारी से करके बहुत सारे वर्ड हैं, खूब आराम से एक एक चीज़ को अभी मैं आपको याद कराने वाला हूं। तो दोस्तों यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिलते रहे। चलिए, पहला सवाल था दोस्तों ये कि कहीं पर भी कुछ भी आप पढ़ने लिखने जाते हैं तो आपको ये वर्ड बड़ा परेशान करता है कि कहाँ पे ए, मतलब कि डी को कहाँ पे हम लोग ज पढ़ेंगे और कहाँ पे ड पढ़ेंगे, यानी ये जो लेटर है डी, ये किसी भी वर्ड में मिल जाता है तो आपको परेशान करता है। देखिए इसका नियम है दोस्तों, नियम ये है कि जब डी के बाद, हाँ दोस्तों डी के बाद, पहले की बात नहीं हो रहा है, डी के बाद यदि यू आर ई मिल जाए, डी के बाद क्या मिल जाए, यू आर ई, याद रखना है, या ई यू आर, दूसरा क्या मिल जाए, ई यू आर, या आई ई आर, या यू ए टी ई, या यू ए एल, ये एक दो तीन चार और पाँच, ये पांचों में से दोस्तों अगर कोई भी मिल जाता है कब, डी के बाद, तो उस डी को दोस्तों ज पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे देखेंगे लिखा हुआ है S O L D I E R, इसको हम सोल्जर पढ़ेंगे। दोस्तों एक एक वर्ड को मैं लिखूंगा भी ताकि आप देखकर आसानी से सीख पाएं। इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे? सोल्जर, ठीक है, सोल्डर नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? सोल्जर, ठीक है। सोल्जर मीन्स क्या होता है दोस्तों? सोल्जर मीन्स होता है सैनिक के। सोल्जर मीन्स क्या होता है? सैनिक के, ठीक ना। देखिए यहाँ पर लिखा है G R A N D E U R, यानी ई यू आर है डी के बाद, है ना। तो इसको दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? देखिए इसको खूब ध्यान से देखिए दोस्तों, इसको पढ़ेंगे ग्रेंजर। क्या पढ़ेंगे? ग्रेंजर। देखिए ग्रेंजर, ग्रेंजर यानी ग्रेंडियोर नहीं पढ़ेंगे, ध्यान रखना है। इसको पढ़ेंगे ग्रेंजर, यानी डी ई यू आर को पूरे को हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? ज र, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेंजर पढ़ेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा P R O C E D U R E, देखिए खूब ध्यान से देखिए, इसको पढ़ेंगे प्रोसीजर, प्रोसीजर, प्रोसीजर। क्या पढ़ेंगे? प्रोसीजर। आप मेरे साथ बोल कर देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है दोस्तों। मैं अब जितने सारे क्लासेज कराऊंगा आपके लिए, समझिए कि आपको मैं धीरे धीरे एक एक स्टेप आगे बढ़ा रहा हूं। और यदि रेगुलर मेरा क्लास आप देखते हैं ना, समझिए कि आप बहुत जल्दी दोस्तों English Bolna Likhna aur Padhna सीख पाएंगे, क्योंकि ये सब वर्ड जो परेशान करता है आपको और रेगुलर आपको यूज में आने वाला है, हमेशा आप इन सब वर्ड से वाकिफ होते रहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है G R A D U A T E, तो क्या मैं रूल बताऊं कि यू ए टी ई हो, तो इसको पढ़ेंगे ग्रेजुएट। क्या पढ़ेंगे? ग्रेजुएट। आजकल सुन रहे हैं ग्रेजुएट चाय वाला, ग्रेजुएट, ग्रेजुएट पानी पूरी वाली, तो देखते होंगे ग्रेजुएट, इस तरीके से देखेंगे english होगा उसका, ठीक है, ग्रेजुएट। उसके बाद देखिए G R A D U A L, इसको क्या पढ़ेंगे दोस्तों? इसको पढ़ेंगे ग्रेजुअल। देखिए ग्रेजुअल, ग्रेजुअल, ग्रेजुअल। पहले पढ़ना सीख लीजिए, ज़्यादा वर्ड मीनिंग पे फोकस नहीं करना अभी। इन सब शब्दों को दोस्तों पढ़ने आना चाहिए। बाकी ये जो जितने सारे ये सब नाम जो है फ्यूनल केक, ये सबको मैं लिखूंगा भी, अर्थ भी बताऊंगा, ठीक है। देखिए G U A R D I A N, इसको दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे गार्जियन। क्या पढ़ेंगे? गार्जियन। देखिए यहाँ पे गार्जियन, गार्जियन, ठीक है, गार्जियन। उसके बाद देखिए यहाँ पे गार्जियन में अभिभावक आप सुनते होंगे। R I double S O L E, इसको पढ़ेंगे दोस्तों रिसोल। क्या पढ़ेंगे? रिसोल। रिसोल मीन्स होता है समोसा, जो हम लोग समोसा खाते हैं ना, उसको english में रिसोल बोला जाता है।
उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है F R I double T E R S, fritters. क्या पढ़ेंगे दोस्तों इसको? फ्रिटर्स। फ्रिटर्स, फ्रिटर्स मीन्स होता है पकौड़ा, जो पकौड़ा हम लोग खाते हैं ना उसको फ्रिटर्स बोला जाता है, ठीक है, फ्रिटर्स। देखिए फ्राई आपको याद रखना है, एफ आर वाई होता है, फ्राई से ही फ्रिटर्स बना, आगे मैं बताऊंगा, इससे बहुत सारे रिलेटेड वर्ड होते हैं। देखिए F U double N E L, क्या लिखा है? F U double N E L, funnel. क्या पढ़ेंगे दोस्तों? Funnel. C A K E, cake, एक साथ है, funnel cake. Funnel cake means होता है जलेबी। क्या होता है? जलेबी। फ्यूनल केक मीन्स होता है दोस्तों जलेबी। जलेबी तो आप सुने होंगे, खाए भी होंगे शायद, जलेबी, क्या? जलेबी। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा पी आई ई, इसको पढ़ेंगे पाई। क्या पढ़ेंगे? पाई। पाई मीन्स क्या होता है दोस्तों? पाई मीन्स होता है कचौड़ी। क्या होता है? कचौड़ी। पाई मतलब कचौड़ी। अच्छा, डब्ल्यू एच ई वाई, इसको पढ़ते हैं हे। क्या पढ़ेंगे? हे। हे मीन्स होता है दोस्तों मट्ठा, जो मट्ठा हम लोग खाते हैं ना, मट्ठा, हे। हे मीन्स हो जाएगा मट्ठा। उसके बाद देखिए एम आई एक्स ई डी, इसको पढ़ेंगे मिक्स्ड। क्या पढ़ेंगे? Mixed. C U R D, curd. Mix curd एक साथ ये वर्ड है दोस्तों, mix curd. Mix curd means क्या होता है? देखिए यहाँ पे मिक्स कर्ड मीन्स होता है रायता। क्या होता है? रायता, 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 ठीक है। पढ़ते कैसे? Mix curd. ऐसे कर्ड मीन्स दही होता है, C U R D. Curd means होता है दोस्तों दही, C U R D. Curd मतलब क्या हो जाएगा? दही, ठीक ना। और आप रायता खाए भी होंगे तो इससे आपको याद हो जाएगा कि रायता दही से ही मिलाकर बनाया जाता है। मिक्स कर्ड आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक ना, रायता। उसके बाद देखिए दोस्तों यहां पर लिखा B U double T E R, butter. Butter, butter means होता है मक्खन। क्या होता है? मक्खन। और एम आई एल के, मिल्क, क्या पढ़ेंगे दोस्तों? मिल्क। मिल्क मीन्स होता है दूध। लेकिन जब बटर मिल्क एक साथ अगर इसको एक वर्ड के रूप में यूज किया जाए, बटर और मिल्क को मिलाकर एक साथ, तो बटर मिल्क मीन्स क्या होता है, ये चीज समझिए।
बटर मिल्क मिस होता है दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए, बटर मिल्क मिस होता है दोस्तों छाछ। क्या होता है? छाछ। बटर मिल्क मिस क्या होता है? छाछ। C H O C O L A T E chocolate, क्या पढ़ते हैं इसको हम लोग? चॉकलेट। चॉकलेट आप बचपन में बहुत चॉकलेट खाए होंगे दोस्तों। चॉकलेट मीन्स चॉकलेट ही होता है, ठीक है ना। चॉकलेट मीन्स क्या होता है? चॉकलेट ही होता है। चॉकलेट कई तरीका का होता है। चलिए उसके बाद देखिए यहाँ पे है S P I C E spice. Spice means होता है मसाला, और स्पाइस से ही दोस्तों स्पाइसी बनता है, मसालेदार, ठीक ना। चलिए उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है P I C K L E S pickles. क्या लिखा है दोस्तों? पिकल्स। पिकल्स मीन्स होता है अचार। क्या होता है? किसी भी चीज का अचार हो, पिकल्स मीन्स क्या होता है? अचार। D R E double S E D dressed, F double O D food. देखिए ड्रेस्ड फूड एक साथ होता है, क्या होता है इसको हम लोग पढ़ते हैं ड्रेस्ड फूड। यदि कहीं पे लिखा रहे ड्रेस्ड फूड, इसका मतलब हुआ दोस्तों पकवान। क्या होगा? पकवान। ड्रेस्ड फूड मीन्स क्या होता है? पकवान। बहुत सारे पकवान बन रहते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं ड्रेस्ड फूड। चलिए इसके बाद देखेंगे आगे W A T E R, इसको पढ़ेंगे वाटर। वाटर मीन्स क्या होता है? पानी। और B A double else balls, क्या पढ़ेंगे? बॉल्स। बॉल्स मीन्स क्या होता है? गोल जो चीज़ है, गेंद भी जो हम लोग खेलते हैं उसको बॉल बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे बॉल्स लिखा है। तो देखिए एक साथ वाटर बॉल्स मिलाया जाए, एक नया वर्ड मिलेगा जिसका अर्थ होगा पानी पूरी। क्या होगा? पानी पूरी। पूरी भी देखते होंगे, जो पानी पूरी का जो पूरी होता है गोल गोल होता है, होता है ना। तो वाटर बॉल्स मीन्स याद रखना है पानी पूरी। बहुत आसान है दोस्तों। C O N D E N S E D condense, क्या पढ़ेंगे? कंडेंस्ड, कंडेंस्ड। और इसको बोलेंगे एम I L के मिल्क। क्या पढ़ेंगे? मिल्क, कंडेंस्ड मिल्क। एक साथ दोस्तों कंडेंस्ड मिल्क का मतलब होता है खोआ। खोआ जो हम लोग खाते हैं ना, कंडेंस्ड मिल्क, ठीक है ना, खोआ। N double O D L E S noodles, क्या पढ़ेंगे? Noodles. N double O D L E S noodles. Noodles means noodles ही होता है। मैगी आप देखते होंगे तो मैगी पर भी लिखा रहता है नूडल्स, मैगी नूडल्स, इस तरीके से नूडल्स, ठीक है। S A N D W I C H, क्या पढ़ेंगे दोस्तों? सैंडविच। सैंडविच, क्या पढ़ेंगे? सैंडविच।
सैंडविच भी आप खाए होंगे दोस्तों, देखते होंगे, एक ब्रेड होता है बड़ा सा, उसको बीच से उसको फ्राई करके और भी कई तरीके से उसको बनाया जाता है, वो सैंडविच सैंडविच होता है। उसके बाद देखिए S H R I M P shrimp, क्या पढ़ेंगे दोस्तों? श्रिम्प, श्रिम्प। यहाँ पे देखिए B U R G E R, क्या पढ़ेंगे दोस्तों? बर्गर। क्या पढ़ेंगे? बर्गर। बर्गर मीन्स बर्गर ही होता है, एक खाने का पदार्थ है, फास्ट फूड में आता है ये सब, ठीक ना। Burger, sandwich, noodles. A C H double E S E cheese, क्या पढ़ेंगे दोस्तों? चीज। चीज मतलब होता है पनीर, क्या होगा? Paneer, cheese. C O double F double E, देखिए कॉफी का स्पेलिंग याद रखना, C O double F double E, coffee, क्या पढ़ेंगे? कॉफी। कॉफी मीन्स कॉफी ही होता है। C U T L E T cutlet, क्या पढ़ेंगे? कटलेट, ठीक है, कटलेट, ये भी एक फूड ही है। D A L I A दलिया, क्या पढ़ते हैं? दलिया, जो बच्चे को खिलाया जाता है दलिया, उसका english देखिए ऐसे होता है दलिया। H O N E Y honey, क्या पढ़ेंगे दोस्तों? हनी। हनी मीन्स होता है शहद, क्या होता है? शहद, हनी मीन्स शहद, मध भी हम लोग बोलते हैं इसको। M U double T O N mutton, mutton means क्या होता है? खस्सी का मीट जो होता है उसको मटन हम लोग बोलते हैं, बकरा का मीट बोल सकते हैं, मटन खस्सी का meat, mutton. C H I C K E N chicken, chicken, ठीक है ना। तो ये जो मुर्गे का मीट होता है, मुर्गा का, उसको हम लोग चिकन बोलते हैं। अच्छा, O M E L E T omelette, क्या बोलेंगे दोस्तों? ऑमलेट। ऑमलेट जो अंडे से बनता है, omelette. P I double Z A pizza होता है, क्या होता है? Pizza, pizza. S O U P soup पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? सूप। सूप दोस्तों कई चीज़ों का होता है, ठीक है ना। कुछ किसी भी चीज़ का आप सूप बना सकते हैं, कद्दू का भी सूप या कोई भी चीज़ का जूस जो बनाकर यूज किया जाता है, जूस के रूप में सूप बोला जाता है, उसमें कई चीज़ मिलाया जाता है, ठीक ना। जूस एक प्रकार का अलग हो गया, सूप अलग होता है, ठीक ना। जूस है कि किसी चीज़ को आप वो मिक्सी में मिक्स करके और उसमें बर्फ़ वगैरह मिलाकर, शुगर वगैरह मिलाकर आप खा लेते हैं, लेकिन सूप आप, आप बॉयल करके बिल्कुल अलग तरीके से बनाया जाता है, सूप होता है, ठीक ना।
आप किसी भी चीज़ का सूप बना सकते हैं, जैसे मटन का भी, चिकन का भी बहुत सारे सूप, वेजिटेरियन जो होते हैं वेजिटेबल का भी सूप बना लेते हैं, ठीक ना। एफ आर वाई फ्राई, क्या पढ़ते हैं दोस्तों? फ्राई। देखिए फ्राई में तलना होता है, और फ्राई में आप ध्यान देंगे दोस्तों, जैसे आ, mutton fry, mutton fry, chicken fry, इस तरीके से आप वर्ड सुनते होंगे english में, ये सब में फ्राई लगा हुआ रहता है, ठीक ना। एग फ्राई, ऑमलेट होता है, फिश फ्राई, ठीक ना। तो फ्राई के साथ भी, फ्राई में तलना, यानी इन सब चीज़ को जब तल दिया जाता है तो उसको एक साथ फ्राई बोला जाता है। देखते होंगे आप, लिखा रहता है जैसे फिश फ्राई इतने रुपीज, ठीक है ना, मटन फ्राई इतने रुपीज, ये सब चीज़ लिखा रहता है, चिकन फ्राई इतना। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे ई डबल जी क्या पढ़ेंगे? एग, एग मीन्स अंडा, आपको भी पता है अंडा। F I S H fish, fish मछली, क्या पढ़ेंगे? मछली, इसका मतलब मछली होता है, इसको फिश पढ़ा जाएगा, ठीक ना। B double E F beef, beef means होता है दोस्तों गाय का मांस, क्या होता है? गाय का मांस बीफ होता है, ठीक ना, beef. B I S C U I T biscuit, क्या पढ़ेंगे? बिस्किट, जो बच्चे से, बच्चे खाते हैं, बड़े भी खाते हैं, आप भी बचपन में खाए होंगे बिस्किट, उसका एक्चुअल ये उच्चारण होता है, हम लोग बिस्कुट बिस्कुट ऐसे करके कुछ बोलते हैं, लेकिन बिस्किट उसको english में बोला जाता है। तो दोस्तों ये सब जितने सारे ये सब वर्ड थे ये बहुत इंपॉर्टेंट थे और हमेशा आपको कभी ना कभी मिलते रहता है, कहीं पर भी हो दोस्तों। और आप प्रयास करते हैं इसको शुद्ध रूप से बोलने का। आप भले अपना ही भाषा बोलते हैं, जो भी बोलते हो उसमें इन सब वर्ड को एज it is बोला जाता है। जैसे आप बिस्किट को बिस्किट ही बोल देते हैं, ऑमलेट को ऑमलेट ही बोलते हैं, सूप को सूप ही बोलते हैं, पिज्ज़ा को पिज्ज़ा ही बोलते हैं, लेकिन आपको इसको अच्छे तरीके से पढ़ने भी आना चाहिए, ठीक है ना। अगर कंफ्यूज हो जाते हैं, ऐसे बोलते हैं लेकिन जब मिल जाता है तो कंफ्यूज होता है क्या लिखा है।